गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और आज हम लोग क्या देखेंगे तो बीपीएससी का एक क्वेश्चन है। बार बार इससे पहले भी राज्यपाल से संबंधित बहुत ही विवादित क्वेश्चन आ गया था, तो हो सकता है कि इस बार भी जब एग्जाम हो तो आ जाए। वर्तमान में राज्यपाल का पद पहले से अधिक विवादास्पद क्यों हो गया है? इस पद की गरिमा एवं प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए कौन-कौन सा उपाय करना चाहिए? वर्तमान समय में चारों तरफ ऐसा है नहीं कि सारे राज्य में भाजपा की ही सरकार है। आजकल जैसे पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, राजस्थान, बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पर जहाँ केंद्र सरकार है उसका अपोजिट में राज्य सरकारें हैं, अतः विवाद तो होना स्वाभाविक है। और भारत में राज्यपाल के साथ कुछ अच्छा न्याय नहीं किया गया है, क्योंकि उनके लिए पद तो सृजित कर दिया गया है, लेकिन वह क्या होंगे तो राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न, और किसके कहने पर नियुक्ति होते हैं तो प्रधानमंत्री के, यानी कि प्रधानमंत्री के प्रसाद प्रयत्न ही राज्यपाल का कुर्सी रहता है। अतः जब तक राज्यपाल की भक्ति प्रधानमंत्री में है तब तक राज्यपाल की कुर्सी ठीक है, नहीं तो उनका कुर्सी गया। यही होता है कि जब जब चुनाव होता है तो राज्यपाल प्रायः जितने भी राज्य में जो विपक्षी पार्टियों में रहते हैं, रहने वाले राज्यपाल होते हैं, वे इस्तीफा दे देते हैं या उनको किन्हीं कारणों से हटना पड़ता है। तो जब भाजपा की सरकार, मोदी की सरकार आई तो इस बार भी यही हुआ। और पश्चिम बंगाल में देखिए ममता बनर्जी वर्सेज राज्यपाल रोज टकराव तो होते ही रहता है। तो हम लोग जानते हैं कि राज्यपाल के बारे में कुछ समझते हैं कि यह विवादास्पद मुद्दा क्यों हो गया है। बार बार सुनने को आता है कि राज्यपाल का पद ही समाप्त कर देना चाहिए। संविधान के अनुच्छेद 155 के अनुसार प्रत्येक राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति केंद्रीय मंत्री परिषद की सलाह से राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और वह राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न पद धारण करता है। अतः राज्यपाल की स्थिति केंद्र सरकार पर निर्भर करती है। राज्यपाल अपने शपथ में यह प्रतिज्ञा लेता है, क्या लेगा कि वह कार्य संचालन में वफादार रहेंगे। तो किसके प्रति? तो केंद्र के प्रति, क्योंकि राज्यपाल केंद्र का एजेंट होता है, यह भी कहा जाता है। दूसरा यह भी कहा जाता है कि राज्यपाल केंद्र और राज्य के बीच में एक जोड़ने की कड़ी है, वह पॉजिटिव सेंस में है। संविधान और कानून की रक्षा करेंगे, स्वयं को राज्य की जनता के हित और सेवा में समर्पित कर देंगे। तभी तो राज्यपाल लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति को देखते हुए राज्य में अराजकता की स्थिति अगर उत्पन्न हो जाए, कानून व्यवस्था फेल हो जाए, तो राज्यपाल क्या करते हैं, राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर देते हैं। किंतु वह अपनी स्थिति के कारण इन शब्दों का पालन कर्तव्य निष्ठा से नहीं कर पाता है।
फलतः राज्यपाल की गरिमा यानी साख में गिरावट आता है। राज्यपाल केंद्र और राज्य के बीच कड़ी का काम करता है और उनसे आशा की जाती है कि वह दोनों के बीच मधुर संबंध स्थापित करेगा। तो मधुर संबंध रहता है जब केंद्र में और राज्य में एक ही पार्टी की सरकार हो, तब तो राज्यपाल की कोई कोई टेंशन ही नहीं रहता है, बस उनको तो वेतन लेने के लिए आराम से पड़े रहते हैं। लेकिन जब विवाद कब हो जाए, ये केंद्र में दूसरा, दूसरे पार्टी का सत्ता, दूसरे पार्टी सत्ता में चला है और राज्य में उसका धूर विरोधी पार्टी सत्ता में रह जाए। इसलिए आरंभ में राज्यपाल की नियुक्ति के समय यह प्रथा बन गई थी कि किसी व्यक्ति को उस राज्य का राज्य राज्यपाल नहीं बनाया जाएगा जिसका वह निवासी है। यानी कि अगर यूपी का राज्यपाल कल्याण सिंह को बना दिया जाए तो ऐसा नहीं हो सकता है। यह प्रथा है कि जिस राज्य का है उस राज्य का राज्यपाल नहीं बनाया जाएगा। राज्यपाल की नियुक्ति से पहले संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री से विचार विमर्श किया जाएगा। किंतु उन्नीस सौ सड़सठ के चुनावों में जब कुछ राज्यों में गैर कांग्रेस सरकारों का गठन हुआ, तब यह प्रथा टूटने लगी और राज्यपाल पर का पद विवादास्पद होने लगा। वर्तमान समय में राज्यपाल का पद भारतीय राजनीति का सर्वाधिक विवादित पहलू बन गया है। केंद्रीय सत्तारूढ़ दलों के अपने दलीय हित, स्वार्थपूर्ण राजनीति तथा इस पद पर आसीन व्यक्तियों की अपनी अमर्यादित कार्यप्रणाली इत्यादि ने इस संवैधानिक पद की गरिमा को क्षति पहुंचाकर इस पद को ही विवाद का विषय बना दिया है। विवाद का मुख्य कारण क्या होता है? तो देखिए, राज्यपाल का स्व विवेकाधिकार, यानी राज्यपाल के पास विवेक है। सबसे अच्छा विवेक का उदाहरण कब मिलता है? जैसे वर्तमान में देखिए, गोवा में, मध्य प्रदेश की घटना देखिए, फिर नॉर्थ ईस्ट के राज्यों की घटना देख लीजिए, जब भाजपा बहुत जगह बड़ी पार्टी थी भी नहीं और बहुत जगह बड़ी पार्टी थी लेकिन बहुमत न था, फिर भी राज्यपाल ने भाजपा के को सरकार बनाने का मौका दे दिया और भाजपा सरकार बनाने में सफल हो गई। यानी राज्यपाल को विवेकाधिकार है कि वह चाहें तो वह जब बहुमत किसी पार्टी को न मिले तो वह अपने मन से किसी पार्टी को आमंत्रित कर सकते हैं। उनको लग जाए कि यह पार्टी सरकार चलाने में समर्थ है। राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित विधेयक है अनुच्छेद 201 में। इसी विधेयक में क्या कहा गया है इस आर्टिकल के अनुसार कि राज्यपाल राष्ट्रपति से अधिक मजबूत है। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति किसी विधेयक को स्वीकृति दे सकते हैं या लौटा सकते हैं और दोबारा चलाए तो उनको स्वीकृति देना होगा, नहीं तो समस्या खड़ी हो जाएगी। पॉकेट वीटो है तो वह पॉकेट में लेकर घूम सकते हैं, लेकिन राज्यपाल के पास है, वह स्वीकृति दे सकता है, वह लौटा भी सकता है एक बार, अब फिर न माने तो राष्ट्रपति के पास भेज सकता है।
राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता के अनुमान की दशा तीन सौ छप्पन यानी राष्ट्रपति शासन की बात है। जब किसी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता है तो उस समय राज्यपाल अपने स्वविवेक से काम लेता है। उसके समक्ष इसके लिए तीन विकल्प मौजूद होते हैं। वह सबसे अधिक सदस्य के दल वाले नेता को मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त करे, विभिन्न राजनीतिक दलों के गठबंधन द्वारा निर्वाचित नेता को मुख्यमंत्री के लिए आमंत्रित करे, राष्ट्रपति शासन लागू करने की सिफारिश कर दे। राज्यपाल इसमें से किसी भी प्रकार के निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र हैं, उसके निर्णय पर कोई उंगली नहीं उठा सकता है। किंतु 2005 के बिहार विधानसभा चुनाव के पश्चात राष्ट्रपति शासन की सिफारिश को न्यायालय ने राज्यपाल द्वारा स्वविवेकाधिकार शक्ति का दुरुपयोग बताया। राज्यपाल अपनी इसी शक्ति का उपयोग कवच की तरह करते हैं। इसी प्रकार राज्यपाल अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद दो सौ एक का भी प्रयोग कर्तव्य निष्ठा से नहीं करता है, क्योंकि वह इन परिस्थितियों में वह केंद्र से निर्देशित होता है। फलतः राज्यपाल का पद विवादास्पद बन जाता है। केरल में 2016 के चुनाव के बाद सबसे बड़ी गठबंधन पार्टी को सरकार के गठन के लिए बुलाना, 2018 के कर्नाटक चुनाव में सबसे बड़ी गठबंधन पार्टी को न बुलाना, हाल ही में गोवा के हाल देख लीजिए, आदि ऐसे निर्णय हैं जो राज्यपाल के पद को और विवादास्पद बनाते हैं। इन विवादों का हल करने तथा राज्यपालों की गरिमा तथा प्रतिष्ठा को स्थापित करने के रखने के लिए एक आयोग गठन हुआ था। उसका नाम क्या था याद कीजिए, सरकारी आयोग, पुंछी आयोग, बहुत सारे ऐसे आयोग बने हैं जिसमें केंद्र और राज्य के बीच संबंध को मधुर बनाने के उपाय या उसकी सिफारिश की गई थी। इसमें सबसे महत्वपूर्ण आयोग है, उसका नाम है सरकारी आयोग। राज्यपाल को निष्पक्ष एवं प्रभावी होना चाहिए। एक व्यक्ति को एक ही बार राज्यपाल नियुक्त किया जाना चाहिए। सक्रिय राजनीतिज्ञों को राज्यपाल के पद पर नियुक्त नहीं किया जाना, यानी कि सक्रिय नहीं, जो पढ़े लिखे हैं उनको बना दीजिए, नौकरशाह को बना दीजिए। अनुच्छेद 155 का संशोधन कर राज्यपाल की नियुक्ति में मुख्यमंत्री की सलाह ली जाए। केंद्र में सत्ता दल के किसी व्यक्ति को उस राज्य का राज्यपाल न बनाया जाए जिसमें किसी अन्य राजनीतिक दल की सरकार हो। जैसे पश्चिम बंगाल में किसी भाजपा के कैडर को मुख्यमंत्री के रूप में नहीं बनाना चाहिए था। अवकाश प्राप्ति के बाद किसी लाभ के पद पर उसकी नियुक्ति न हो, किसकी? राज्यपाल को। राज्यपाल केवल उन्हीं विधेयकों को राष्ट्रपति की स्वीकृति के हेतु आरक्षित करें जिनका प्रभाव संघीय व्यवस्था पर पड़ने की संभावना हो। जो भी विधेयक राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए भेजे जाए उन्हें चार महीने के अंदर स्वीकृति मिल जानी चाहिए, ऐसा नहीं कि वो पेंडिंग में रख दें। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन लागू करने से पहले अनुच्छेद 355 के तहत प्रशासनिक व्यवस्था सुदृढ़ करने के लिए केंद्र से सहायता मांगी जाए।
किंतु उपरोक्त सिफारिशों का अनुपालन अभी भी नहीं किया जा रहा है, जिसके कारण राज्यपाल का पद विवादास्पद हो रहा है। अतः भारत में संघ को मजबूती प्रदान करने के लिए राज्य में निष्पक्ष एवं तटस्थ राज्यपाल की नियुक्ति आवश्यक है। यह संवैधानिक आवश्यकता को पूरा करने के लिए एवं एकता तथा अखंडता के लिए भी आवश्यक है। यह एक मात्र ऐसा पद है जो केंद्र और राज्य के बीच एक कड़ी का काम करता है। अतः या अर्थात राज्यपाल संवैधानिक प्रहरी है। अतः राज्यपाल पद की गरिमा इसी में है। किसके? राज्यपाल के पद की गरिमा कि वह संवैधानिक अध्यक्ष के रूप में काम करे, न कि केंद्र के अभिकर्ता के रूप में और न ही सक्रिय राजनीतिज्ञ के रूप में। इसके लिए क्या श्रेष्ठ है कि संवैधानिक संशोधन के माध्यमों से इस तरह के उपाय किए जाएं। क्या करना चाहिए कि राज्यपाल का पद, यहाँ राज्यपाल पद पर केवल उन्हीं व्यक्तियों को नियुक्त किया जाए जो राजनीतिज्ञ न हो, किंतु दलगत राजनीति से न्यूनतम पाँच वर्ष से उनका किसी राजनीतिक दल से कोई संबंध न हो। इस तरह का तो कैरेक्टर खोजना वो समस्या खड़ी हो जाएगी। दूसरा, राज्यपाल पद को धारण करने वाले व्यक्ति पर इस तरह के प्रतिबंध अधिरोपित किया जाए कि किया जाए जिसके तहत वह राज्यपाल से अगर निवृत्त हो जाएंगे, नौकरी छोड़ देंगे राज्यपाल की मान लेते हैं, होने के पश्चात पुनः प्रत्यक्ष या परोक्ष निर्वाचन के लिए राजनीतिक रूप से सक्रिय न हो सके और राष्ट्रपति एवं एवं उपराष्ट्रपति को छोड़कर अन्य कोई पद धारण न कर सके। तीसरा, नियुक्ति करते समय संसद में प्रायः मान्यता प्राप्त सभी विपक्षी दलों से परामर्श लेने की परंपरा विकसित की जाए। अगर ऐसा हो जाए तो, तो राम राज ही आ जाएगा। चौथा, केंद्र में सरकार बदलने के साथ ही अधिकांश राज्यपाल बदलने जाने की परंपरा प्रतिबंधित हो। यानी राज्यपाल का जो टाइम है, जो पाँच साल अभी कर दिया गया है, लेकिन वह राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न है, वह नहीं, उनका टाइम फिक्स होना चाहिए और उनको हटाने के लिए महाभियोग जैसा प्रक्रिया लागू कर दिया जाए। अतः इन सुझावों को अमल में लाने से ही हमारी लोकतांत्रिक या लोकतंत्रीय प्रणाली अधिक मजबूत होगी और अपने गणतंत्रीय एवं संघीय स्वरूप की सार्थकता एवं सुदृढ़ता बनी रहेगी। राज्यपाल राज्यपाल का पद ऐसा नहीं है कि आज ही विवादित हुआ है, जब जब सरकारें बदली है तो अब तक ऐसा होता ही आया है। तभी तो सरोजिनी नायडू ने कहा था कि राज्यपाल का पद सोने की जो पिंजरा है उसमें बंद एक चिड़िए की जैसी हालत है, यानी वो भी असहज महसूस कर रही थी, तभी तो उन्होंने ऐसा वक्तव्य दिया था। तो आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे, जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।